Hello everyone, my name is Anuj Sharma. तो सबसे पहले तो आप सबको रिपब्लिक डे की बहुत बहुत शुभकामनाएं, गणतंत्र दिवस की शुभकामनाएं। तो आज जैसे कि आप सब जानते हैं कि 26 जनवरी का दिन है, गणतंत्र दिवस है, भारत के लिए एक बड़ा ही महत्वपूर्ण, बड़ा ही इंपॉर्टेंट आज का एक डे माना जाता है, क्योंकि किसी भी देश को चलाने के लिए एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ की ज़रूरत होती है, वो है संविधान। हर देश, जैसे कि भारत है, जैसे कि यूएसए है, जैसे कि फ्रांस है, सब अपने आप में कॉन्स्टिट्यूशनल गवर्नमेंट्स हैं। अब कॉन्स्टिट्यूशनल गवर्नमेंट्स को चलाने के लिए एक चीज़ जिसका नाम है संविधान, जिसका नाम है कॉन्स्टिट्यूशन, उसकी एक बहुत इंपॉर्टेंट एक आइडिया होता है, उसकी एक बहुत इंपॉर्टेंट रिक्वायरमेंट होती है। तो आज के दिन में, आज के इस दिवस के ऊपर, आज के इस लेक्चर में, आज के इस वीडियो में हम ये बात करेंगे गणतंत्र दिवस या रिपब्लिक डे होता क्या है, या मनाया क्यों जाता है, क्यों 26 जनवरी का ही दिन, 26 January as a day was chosen for this important event. और इस बार जो मुख्य अतिथि हैं, जो चीफ गेस्ट हैं, वो फ्रांस के राष्ट्रपति, the French president Emmanuel Macron हैं। और ये राष्ट्रपति को चुनने का या फिर जो गेस्ट होते हैं उनको चुनने के पीछे क्या प्रतिक्रियाएं होती हैं, क्या उसके पीछे चीजें देखी जाती हैं, all these things will be discussed here in today's lecture. तो सबसे पहले तो स्वागत है आपका Raj Malhotra's YouTube चैनल के ऊपर, और गणतंत्र दिवस के इस शुभ अवसर पर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो बात करते हैं 26 जनवरी की। अगर हम बात करें 26 जनवरी की कि why this date of 26 जनवरी, तो उसके लिए हमें थोड़ा सा इतिहास में जाना पड़ेगा that why 26 January as a date was selected. तो आप यहाँ पे दो फोटोग्राफ्स दे सकते हैं, एक तो है भारत के प्रियम्बल की, जिसमें एक बड़ा ही इंपॉर्टेंट डे लिखा हुआ है, डेट लिखी हुई है, जिसका नाम है 26 नवंबर, 26 ऑफ नवंबर 1949। पर हम बात करें 26 जनवरी की, तो ये 26 नवंबर 1949 क्यों है, इसके बारे में बात करेंगे, और ये 26 जनवरी कैसे बन गई इसके बारे में भी चर्चा करेंगे। और दूसरी ये सामने फोटो है, ये फोटो जो है ये कांग्रेस पार्टी के लाहौर अधिवेशन की है, लाहौर कन्वेंशन की है, जो सालाना ईयरली एनुअल कन्वेंशन होती थी, मीटिंग होती थी कांग्रेस पार्टी की, उसको अधिवेशन, उसको एनुअल मीटिंग कहा जाता था। ये उसकी मीटिंग है जिसमें ये जो आदमी आप देख रहे हैं ये भारत के पहले प्रधानमंत्री पंडित नेहरू थे। अब आइए इस कहानी को समझते हैं। अब बात है भारत की, जब भारत एक कॉलोनी हुआ करता था, ब्रिटिश कॉलोनी हुआ करता था, उस समय के ऊपर अगर हम देखें तो सिस्टम क्या था कि भारत एक इंडिपेंडेंट देश नहीं था, एक कॉलोनियल पावर ब्रिटेन जो थी हमें रूल कर रही थी। अब वर्ल्ड वॉर टू के समय के ऊपर <clears throat> Bharat जो था उसने अपनी, सॉरी ब्रिटेन जो था उसकी पावर जो थी रिड्यूस हो रही थी, और भारत में जो इंडिपेंडेंस मूवमेंट थी वो बहुत ज़्यादा ऊपर चल रही थी। अब उस समय के ऊपर भारत, ब्रिटेन के जो लीडर थे विंस्टन चर्चिल, उन्होंने ये कहा कि वो ही was not in the favour of <clears throat> giving India independence. तो जो अपोजिशन पार्टी थी, कंजर्वेटिव पार्टी, उसके लीडर थे एटली। एटली ने बोला कि अगर हमारी सरकार बनती है तो हम भारत को आज़ादी देंगे, भारत को इंडिपेंडेंस देंगे। अब उस समय के ऊपर एटली की जीत होती है, तो एटली एक कैबिनेट मिशन प्लान बना के भेजते हैं। अब कैबिनेट मिशन में जो लीडर्स थे वो कैबिनेट मीटिंग के ही, कैबिनेट जो आपकी ग्रुप था उसका एटली का, उसी के नेता थे, उसी के लीडर्स थे। वो भारत आते हैं और वो कैबिनेट मिशन प्लान को इंप्लीमेंटेशन में लाते हैं, और वो बात करते हैं कि भारत जो है अपने लिए संविधान बनाएगा और संविधान सभा बनाएगा।
अब जब संविधान सभा बनाने की गठन की बात आती है तो उस समय के ऊपर ये देखा जाता है कि इलेक्शंस कैसे होंगे। अब वो सारे जो इलेक्शंस होते हैं या जिस तरह भी सिलेक्शन होती है वो एक अलग चर्चा का विषय है। अगर आप चाहते हैं कि उसके ऊपर भी वीडियो बनाई जाए कि कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की सिलेक्शन कैसे हुई या कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली की इलेक्शन कैसे हुआ और क्या किस तरह की उसकी कमेटीज की फॉर्मेशन हुई, तो कमेंट सेक्शन में बताइएगा, तो हम जरूर उसके ऊपर भी आपके लिए जल्द एक वीडियो लेके आएंगे। तो अगर वापस चलें इस कहानी के ऊपर, तो सीन क्या बैठा कि उस समय के ऊपर कैबिनेट मिशन प्लान ने कहा कि आप संविधान सभा बनाइए, आप कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बनाइए। तो जब कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बनाने की बात आई तो 1946 में पहली बार 9 दिसंबर 1946, नाइनटी, नाइन्थ दिसंबर 1946 को पहली बार कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की मीटिंग होती है। तो कैबिनेट मिशन प्लान में यह डिसाइड किया गया था कि 389 मेंबर्स होंगे हमारी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में या संविधान सभा में। तो 389 मेंबर्स मिलते हैं और उसमें से कई सारे मेंबर्स आते नहीं है क्योंकि पार्टीशन की बात चल रही थी, कुछ प्रिंसली स्टेट्स थी, तो वो एक अलग कहानी जैसे मैंने आपको बताया। अब हुआ क्या कि संविधान सभा की जब मीटिंग होती है तो संविधान सभा में ग्रेजुअली ये डिसाइड किया जाता है कि संविधान लिखा कैसे जाएगा। अब उस सभा में बहुत सारे नेता इस चीज़ के ऊपर एग्री करते हैं कि हमें <coughs> डिफरेंट डिफरेंट कमेटीज की फॉर्मेशन करनी चाहिए। उसमें सबसे इंपॉर्टेंट कमेटी बनती है जिसका नाम है ड्राफ्टिंग कमेटी। अब ड्राफ्टिंग कमेटी के जो चेयरमैन हैं वो बनते हैं बाबा साहेब अंबेडकर या डॉक्टर बी आर अंबेडकर, जिनको फादर ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन भी कहा जाता है और जिनका इतने विद्वान किस्म के आदमी थे कि we can not even express in words कि how great, how intellectual mind he was and how intellectually solid he was, that which led to the formation of this wonderful Indian constitution, जिसका फायदा आज पूरा देश नहीं पूरी दुनिया उठा रही है। कि इतना सॉलिड देश जो आज के समय पर उभर के दुनिया के सामने आया है, तो उसका बहुत सारा श्रेय जो है हमारे देश के उस संविधान सभाओं के मेंबर्स को जाता है, बाबा साहेब को जाता है, पंडित नेहरू को जाता है, सरदार पटेल को जाता है और हर एक मेंबर को जाता है, हर एक आदमी को जाता है जिसने फ्रीडम स्ट्रगल में पार्टिसिपेट किया और जिसने संविधान को बनाने में छोटा सा भी एक योगदान दिया। तो अगर हम इस चर्चा को आगे बढ़ाएं तो हुआ क्या कि जब ये संविधान सभा की बात हुई, हमने कहा ड्राफ्टिंग कमेटी की फॉर्मेशन हुई, बाबा साहेब अंबेडकर की चेयरमैनशिप में ये ड्राफ्टिंग कमेटी बनी। अब ये ड्राफ्टिंग कमेटी ने डिस्कशन स्टार्ट करी और उन्होंने संविधान बनाया। अब संविधान बनाने की जब बात आई तो दो सा, दो साल ग्यारह महीने अट्ठारह दिन, 2 years 11 months and 18 days were total taken to form this constitution and to establish this constitution. अब जब इतना समय लगा तो उसके बाद हमारे सामने भारत का ये संविधान आया जो दुनिया का सबसे बड़ा संविधान, लिखित संविधान माना जाता है, दुनिया का सबसे बड़ा लिखित संविधान, that is the lengthiest written constitution of the world, it is that is the Indian constitution. अब उस समय के ऊपर ये संविधान आया। तो 26 नवंबर उन्नीस सौ nineteen forty nine, twenty six नवंबर 1949 को ये संविधान जो था ये तैयार हो गया था। 26 नवंबर 1949 को ये संविधान बनके तैयार हो गया। आज के समय के ऊपर इस 26 नवंबर को हम कॉन्स्टिट्यूशन डे की तरह सेलिब्रेट करते हैं।
पर हमने 26 नवंबर को संविधान इंप्लीमेंटेशन में नहीं लेके आए। इसकी वजह क्या थी? क्योंकि जो डेट है 26 जनवरी, ये हमारे लिए हिस्टोरिकली सिग्निफिकेंट है। तो जो मैंने आपको फोटोग्राफ दिखाई थी, फोटोग्राफ मैंने आपको जो दिखाई थी लाहौर अधिवेशन की, वो रिलेटेड है 26 जनवरी 1949 के साथ, 26 जनवरी के साथ। अब 26 जनवरी में हुआ क्या था कि लास्ट सेशन हो रहा था 1929 में, कांग्रेस का सेशन हो रहा था, जिस कांग्रेस के सेशन के चेयरमैन पंडित नेहरू थे। अब उस मीटिंग में यह डिसाइड किया गया कि जो अगले महीने का पहला संडे होगा, मतलब जनवरी महीने का जो पहला संडे, लास्ट संडे होगा, जनवरी महीने का लास्ट संडे होगा, उस दिन हम इंडिपेंडेंस डे सेलिब्रेट करेंगे, स्वतंत्रता दिवस सेलिब्रेट करेंगे। अब जो लास्ट संडे आया जनवरी का, वो था 26 जनवरी। तो उस समय कांग्रेस ने यह डिसाइड कर लिया था कि भाड़ में जाए अंग्रेज, भाड़ में जाए ब्रिटेन, हम तो अपनी इंडिपेंडेंस डे सेलिब्रेट करेंगे। तो 26 जनवरी 1930 was celebrated as the first Independence Day of India. तो यहीं से स्वाधीनता दिवस पहली बार मनाया गया था। ऑल्दो जब हम स्वाधीन हुए, जब हम इंडिपेंडेंट हुए, वो हम 26 जनवरी को नहीं हुए, वो हम कब हुए? वो हुए हम 15 अगस्त 1947 को। तो 26 जनवरी की इस रेलेवेंस को मेंटेन करने के लिए हमने क्या डिसाइड किया कि हमने कहा कि गणतंत्र दिवस जो है, रिपब्लिक डे जो है, वो हम 26 नवंबर को नहीं 26 जनवरी को मनाएंगे, क्योंकि भारत के इतिहास में पहली बार इंडिपेंडेंस डे हमने 26 जनवरी को मनाया था। अगर हम बात करें 26 जनवरी की, 26 नवंबर की, तो क्या कुछ प्रोविजंस आए थे? बिल्कुल कुछ प्रोविजंस, जैसे कि temporary provisions of the parliament, या देश की सॉवरेनिटी, या अगर हम बात करें कुछ सिटीजनशिप की बात, या कुछ इलेक्शंस की बात जो थी, वो हमारे कुछ टेम्परेरी प्रोविजंस थे जो अंडर इंप्लीमेंटेशन आ गए थे। पर मेनली जो प्रोविजंस अंडर इंप्लीमेंटेशन आए थे वो आए थे 26 जनवरी 1950 को। तो इसलिए हम इस चीज को क्या बनाते हैं, हम इस चीज को गणतंत्र दिवस की तरह सेलिब्रेट करते हैं, इंडिपेंडेंस डे की तरह सेलिब्रेट करते हैं। अगर हम देखें कि इस रिपब्लिक शब्द का मतलब क्या होता है, रिपब्लिक शब्द का मतलब यह होता है कि जैसे मैंने पहले बताया आपको, भारत एक कॉलोनी था। अब रिपब्लिक शब्द का मतलब क्या हो गया कि जो हमारे देश का हेड ऑफ द स्टेट है, जैसे आज के समय के अगर आप देखिए, जो द्रौपदी मुर्मू मैम है, जो हमारे देश की राष्ट्रपति हैं, प्रेसिडेंट हैं, वो हर साल जब जब वो राष्ट्रपति हैं, वो कर्तव्य पथ पे, पहले राजपथ कहा जाता था, प्रधानमंत्री जी ने उसका नाम चेंज करके कर्तव्य पथ रख दिया। तो 26 जनवरी को आप कल ये देखेंगे कि कर्तव्य पथ के ऊपर मैडम प्रेसिडेंट हमारे देश का झंडा अनफर्ल करेंगी, जो भारत का तिरंगा है उसको अनफर्ल करेंगी। अब उसके बाद वहां पे बहुत सारी स्टेट्स के टेबलूज आते हैं, आपने न्यूज़ में सुना भी होगा, कुछ कंट्रोवर्सीज भी उसके रिगार्डिंग, पर उसके अगर हम दूसरी तरफ जाके देखें तो हमें समझना है कि टेबलूज क्या होते हैं, UPSC exam point of view से इंपॉर्टेंट है। उसके बाद शक्ति प्रदर्शन होता है, तीनों आर्म्ड फोर्सेस होती हैं, वो अपना अपना शक्ति प्रदर्शन करती हैं, जो एक बहुत ही खूबसूरत नज़ारा होता है भारत के रिपब्लिक डे की परेड देखने के लिए। अब रिपब्लिक में हमने कहा कि हेड ऑफ द स्टेट है, हेड ऑफ द स्टेट जो है वो इलेक्टेड होती हैं। तो रिपब्लिक शब्द का मतलब उसी चीज से निकल के आता है that the head of the state is elected.
जैसे कि कई स्टेट्स में head of the state monarch है, जैसे ब्रिटेन है, ब्रिटेन इज नॉट रिपब्लिक। क्यों? क्योंकि वहां पे हेड ऑफ द स्टेट जो है वो रॉयल फैमिली से ही आते हैं। उसी प्रकार भारत में जो हेड ऑफ द स्टेट है, जो हमारे प्रेसिडेंट हैं, वो किसी रॉयल फैमिली से कोई मोनार्क, कोई हेरिडिटरी पोजीशन नहीं है। वो इस तरह की पोजीशन है कि जो इंडिविजुअल है दैट इंडिविजुअल इज इलेक्टेड। तो इसी कॉन्टेक्स्ट में जो हमारा मीनिंग आता है रिपब्लिक का। तो जैसे मैंने आपको बताया कि जब रिपब्लिक डे सेलिब्रेट होता है तो उस रिपब्लिक डे के सेलिब्रेशन में बड़ा इंपॉर्टेंट होता है क्या? चीफ गेस्ट। ठीक है, तो हर साल रिपब्लिक डे में चीफ गेस्ट को बुलाया जाता है। इस साल भारत ने चीफ गेस्ट बुलाए हैं फ्रांस के राष्ट्रपति मैक्रॉन साहब। अब हमने ये समझना है कि बहुत सारी कंट्रोवर्सी इस चीज़ के ऊपर भी हुई कि पहले हम कह रहे थे कि यूएस के राष्ट्रपति जो बाइडन साहब आएंगे, फिर हमने कह दिया फ्रांस के राष्ट्रपति मैक्रॉन साहब आएंगे। अब ये इलेक्ट करने के पीछे, सिलेक्ट करने के पीछे कि कौन, कौन रिपब्लिक डे में गेस्ट होगा, इसके पीछे कुछ एक बेसिक फ्रेमवर्क होता है। अगर हम उस फ्रेमवर्क की बात करें, उस मेथड की बात करें, तो सबसे पहले तो बात होती है कि जो केंद्रीय विचार, जो सेंट्रल पॉइंट होता है, वो ये होता है कि कौन गेस्ट होगा और उस गेस्ट को क्यों बुलाया जाएगा, क्यों इंपॉर्टेंस क्या है उस गेस्ट की। ठीक है, कि उसके लिए हमें सबसे पहले देखना पड़ता है कि दोनों देशों के बीच में, कि जैसे इंडिया है या ब्रिट फ्रांस है, तो इन दोनों देशों के बीच के रिलेशनशिप किस प्रकार के हैं, किस तरह के रिलेशनशिप हैं दोनों देशों के बीच में। तो अगर इंडिया और फ्रांस के रिलेशनशिप हम सब जानते हैं कि आज के समय बहुत अच्छे हैं, तो हमने फ्रांस को चूज किया। यूएसए के साथ भी अच्छे थे तो हमने यूएसए को भी चूज करने की बात की थी। उससे पिछले साल इजिप्ट के राष्ट्रपति आए थे, तो इजिप्ट भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट देश बनता है। तो सबसे पहले तो ये देखा जाता है कि किस तरह के रिलेशनशिप हैं आपके उस पर्टिकुलर कंट्री के साथ। तो हमारे फ्रांस के साथ रिलेशनशिप अच्छे हैं, तो पहली चीज तो देखी जाती है रिलेशनशिप कैसे हैं। दूसरी इंपॉर्टेंस क्या है, जियोपॉलिटिकल इंपॉर्टेंस उस देश के बुलाने के लिए क्या है। क्योंकि इनिशियली अगर हम देखें, जब भारत आज़ाद हुआ तो हमने पहले नैम को सेंट्रल पॉइंट रखा था अपने चीफ गेस्ट को बुलाने के लिए, क्योंकि यह भी देखा जाता है कि आपकी फॉरेन पॉलिसी किस कॉन्टेक्स्ट में या किस तरफ जा रही है, जिस तरह की चीफ गेस्ट को आप इन्वाइट करते हो। तो हमने <clears throat> मैक्रॉन साहब को इन्वाइट किया, तो हमने ये देखा कि यूरोप हमारे लिए कितना इंपॉर्टेंट है, वेस्ट हमारे लिए कितना इंपॉर्टेंट है आज के समय के रिलेशनशिप में। तो अब जब रिलेशन गेस्ट को बुलाने की बात की जाती है तो फ्रांस के राष्ट्रपति कोई छोटे आदमी तो है नहीं, तो वो फ्रांस के एक सर्वोच्च नेता हैं। तो उसके पीछे होता क्या है कि जो दोनों एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर्स हैं उनकी बातचीत होती है। पहले एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर जो भारत के हैं वो प्रधानमंत्री से और राष्ट्रपति से परमिशन लेते हैं कि हम इनको बुलाने की सोच रहे हैं, फिर वो दोनों परमिशन देते हैं, फिर वहां के लीडर से बात की जाती है, फ्रांस के फॉरेन मिनिस्टर जैसे इस बार बात की गई। उसके बाद दोनों कंट्रीज आपस में प्रोटोकॉल्स डिसाइड करती हैं, इवेंट्स डिसाइड करती हैं कि कौन कौन से इवेंट्स हम करेंगे। जैसे आपने अगर आज की न्यूज़पेपर पढ़ी है, कल की न्यूज़पेपर मतलब आपने पढ़ी है, तो उसमें आपने ये पाया होगा कि वहां पर यह लिखा गया था कि फ्रांस के राष्ट्रपति के साथ भारत के प्रधानमंत्री एक रोड शो या शोभा यात्रा भी करेंगे। तो ये इवेंट जो है ये प्री डिसाइडेड होते हैं, ये हीट ऑफ द मोमेंट या स्पर ऑफ द मोमेंट में लिए हुए डिसीजंस नहीं होते हैं। तो ये डिसाइड किया गया। उसी प्रकार दोनों कंट्रीज आपस में एक डिप्लोमेटिक अफेयर शेयर करती हैं, सेंस ऑफ इवेंट शेयर करती हैं, और उसके बाद ये डिसाइड होता है कि किस तरह से लीडर आएंगे। फिर वहां से प्रोटोकॉल डिसाइड किए जाते हैं, वहां से आपके प्रोटोकॉल के लोग आते हैं जो डिसाइड करते हैं कि क्या क्या प्रोटोकॉल्स फाइनलाइज किए जाएंगे। फिर उसमें यह भी देखा जाता है कि सिक्योरिटी सिचुएशन कैसी है उस कंट्री की, ठीक है, और अगर कोई आपदा आ जाती है, ठीक है, तो कंट्री कैसे हैंडल करेगी, या फिर प्रोग्राम में कुछ चेंज होता है वो कैसे हैंडल करेगी। फॉर एग्जांपल बेमौसम बारिश हो जाए, है ना, कि जनवरी में बारिश हो जाए तो कैसे हैंडल किया जाएगा, क्या सिचुएशंस रहेंगी, तो ये देखा जाएगा। अब जैसे मैंने बताया कि चूज करने के पीछे वजहें क्या होती हैं, कि सबसे पहले तो मैंने आपको बताया कि कैसे रिलेशनशिप है। दूसरा, कवरेज बड़ी इंपॉर्टेंट होती है कि दोनों कंट्रीज के में कवरेज प्रॉपर हो इस इवेंट की, कि फ्रांस से भी बहुत ज़्यादा प्रेस आएगी भारत में जो कवर करेगी इस पूरे इवेंट को, और ये शो किया जाएगा sign of strength both in India and in France as well. ठीक है, अगर हम बात करें फ्रांस की इंपॉर्टेंस की, तो भारत के कॉन्टेक्स्ट में फ्रांस की इंपॉर्टेंस क्या है कि फ्रांस के साथ भारत के रिलेशनशिप जो थे 1948 में स्टैब्लिश हुए थे। 1998 में दोनों कंट्रीज ने स्ट्रेटेजिक रिलेशनशिप एस्टेब्लिश करे, और ईयू के बाहर, मतलब यूरोपियन यूनियन के बाहर <coughs> सॉरी, भारत एक पहला देश बना था जिसके साथ फ्रांस ने स्ट्रेटेजिक रिलेशनशिप एस्टेब्लिश करते थे 1998 में। और आज के समय के ऊपर जब यूरोप एक क्राइसिस में है, चाहे फिर वो रशिया यूक्रेन के संदर्भ में हो, या फिर इसराइल गाजा के संदर्भ में हो, या फिर आज के समय में हूथीस का अटैक देखें हम रेड सी के ऊपर, तो उसके प्रक्षेप में अगर हम देखें या उसके कॉन्टेक्स्ट में अगर हम देखें तो फ्रांस भी इंपॉर्टेंट देश है, वेस्ट भी क्राइसिस में है, जिसकी वजह से इंडिया की इंपॉर्टेंस इस रीजन में और इंक्रीज होती है। तो अगर हम मोटी-मोटी बात करें कि political, commercial, military and economic interest of a country play a pivotal role in deciding that who will be our chief guest. तो इसी कॉन्टेक्स्ट में फ्रांस के राष्ट्रपति को चीफ गेस्ट डिसाइड किया गया और फ्रांस के राष्ट्रपति 26 जनवरी के परेड में भारत के राष्ट्रपति, भारत के प्रधानमंत्री और बाकी जो डिग्नेटरीज हैं उनके साथ सम्मिलित होंगे और भारत के एक और गणतंत्र दिवस में हिस्सेदारी लेंगे। तो इसी के साथ इस वीडियो को यहीं तक रखते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो जरूर लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल और इस वीडियो को शेयर कीजिएगा। मैं अनुज शर्मा आप सबको बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूं अंत में एक बार फिर से भारत के गणतंत्र दिवस के लिए और रिपब्लिक डे के लिए। थैंक यू, जय हिंद।